Let's find the roots of x square minus 3x minus 10 equal to 0 सबसे पहले हमें इस minus 10 के factors करने होंगे जिनको आपस में minus करके 3 आए So, ऐसे factor होंगे 5 minus 2 So, 3 को में लिख सकते हैं 5 minus 2 x minus 10 Now, हम x के multiplication करेंगे 5 से भी और 2 से भी तो यह हो जाएगा x square minus 5x minus 2x minus 10 Now, हम इस bracket को open करेंगे तो यहाँ पर x square बजाएगा यह 5x रहेगा और यह plus का 2x हो जाएगा Then minus 10 Now, हम इसको group में कर लेंगे Now, इसमें से हमाँ x common लेना है तो अंदर हमारे पास बचेगा x minus 5 यहाँ से हम 2 common ले सकते हैं और यहाँ भी अंदर बचेगा x minus 5 अब दोनों साइड मारे पास x minus 5 common ले लेंगे तो हम x minus 5 को common ले लेंगे हमारा तूसरा bracket में बचेगा x plus 2 अब हम इनकी value निकालेंगे तो x minus 5 is equal to 0 जब करते हैं तो x is equal to 2 हो जाएगा 5 यह first root आ गए हमारी and then x plus 2 equal to 0 करेंगे तो x is equal to minus 2 हो जाएगा तो